देश में पहले ही महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ रखी है ऐसे में केन सरकार ने उन पर और डबल मार करते हुए GST की दरों को बढ़ोतरी दे दी है इसके बाद खाने पीने की चीजों पर जादा टैक्स लगने के बाद ये महंगी हो जाएंगी इन दरों को वापस लेने के लिए दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरीवाल ने सरकार से गुहार लगाई है उन्होंने इन बड़ी दरों को तत्काल प्रवास से वापस लेने की मांग की है जिससे की आम आगमी को रहत मिल सके GST पर दिल्ली के मुख्यमंद्री अर्विंद केजरीवाल ने कड़ी प्रतिक्टिया जाहिर करते हुए कहा है कि इतनी महंगाई ही इतनी महंगाई के जमाने में देश में अकेला दिल्ली ऐसा राज्य है जहां आमनागरिकों को हम लोग महंगाई से थोड़ी रहत दे रहे हैं दिल्ली सरकार मुफ्सिक्षा, स्वास, बिजली, पानी और महिलाओं को बसों में फ्री सेवा की सुब्दा दे रही है दिल्ली में योग मुफ्सिकाया जा रहा है, तीर्च यात्रा मुफ्त में करा जा रही है इन सारी चीजों को जोड़ कर देके तो हर परिवार को हर महीने कम से कम 10-15,000 रुपय का फायदा हो रहा है आपको बताते चले कि सोमवार यानी 18 जुलाई से कुछ घरेलू वस्तुओं, होटल, बैंक, सर्विसेज, समेत कुछ चीजों के लिए पहले से अधिक खर्च करना पड़ेगा छपाई लेखन या फिर ड्राइविंग के लिए इस्तेमाल होने वाली स्याही, LED लाइट्स, फरनीचर और उनके मैटल प्रिंट हुए सर्किट बोर्ट भी महंगे हो जाएंगे जूरे रिपोर्ट, IPN